Which of the following statements are true? GIS के संदर्भ में natural phenomena are usually fields, दूसरा ऑप्शन है man made phenomena are usually objects, both one and two are true, और फाइनली ऑप्शन है आपके पास नन ऑफ the above. क्या लगता है आपको क्या उत्तर है इसका? इसका उत्तर बिल्कुल सही पहचाना आपने, नेचुरल फिनोमेना Fields होते हैं जनरली और मैन मेड फिनोमेना Objects होते हैं जनरली, इसीलिए वन और टू दोनों ट्रू हैं। GIS में आप Geography को कैसे रिप्रेजेंट करोगे, क्योंकि अल्टीमेटली तो Geography को रिप्रेजेंट करना ही GIS है। Geographic Information System एक ऐसा कंप्यूटर सिस्टम है, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, ह्यूमनवेयर, डेटावेयर, जहां पर आप Objects और फील्ड के जरिए Geography को रिप्रेजेंट करते हैं, भूगोल को रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसमें दो चीजें आती हैं। पहली जो बात आएगी वो आएगी आपके ऑब्जेक्ट की और दूसरी बात आएगी आपके Fields की। ध्यान रखें दोनों में मेन डिफरेंस ये है, Fields जो होते हैं वो जितने भी नेचुरली या फिर ऐसे प्राकृतिक चीजें रिप्रेजेंट करने के काम आती हैं, और ऑब्जेक्ट जो होते हैं वो मैन मेड चीजें जो आपने मैंने बनाई हैं उनको रिप्रेजेंट करने के काम में आते हैं। तो डिस्क्रीट Objects या Fields, ये दो फंडामेंटल तरीके हैं Geography में रिप्रेजेंट करने के। अगर मैं आपको बताना चाहूं कि डिस्क्रीट ऑब्जेक्ट व्यू क्या होता है, यहां पर एक ऐसी चीज आप रिप्रेजेंट करना चाहते हैं जिसकी एक प्रॉपर बाउंड्री हो। जैसे आप कोई पॉइंट रिप्रेजेंट करना चाहते हैं, लाइन बनाना चाहते हैं, पॉलीगन दिखाना चाहते हैं, ये सारे के सारे वो हैं जो नॉर्मली मैन मेड मटेरियल्स होंगे, और अगर आप एक बिल्डिंग बनाएंगे तो वो पॉलीगन की तरह रिप्रेजेंट हो सकती है, और रोड जो है लाइन की तरह रिप्रेजेंट हो सकती है। लेकिन बिल्डिंग रोड आपने बनाई है, ध्यान रखिएगा, इंसानों ने बनाई है। और जो फील्ड व्यू है, ये मैंने ये आपको ऑब्जेक्ट व्यू बताया, ये फील्ड, ध्यान रखिए, फील्ड हमेशा नेचुरल जितने भी प्रकृति में अवेलेबल चीजें हैं, चाहे नदी हो, नाले हो, पहाड़ हो, वो फील्ड किस में हम रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन फील्ड जो है वो डिस्क, जो डिस्क्रीट भी हो सकती है, कॉन्टिन्यूस भी हो सकती है, दोनों ही तरीके से हो सकती है, राइट, दोनों ही चीजें होती है। अब फील्ड व्यू का मतलब ये है कि हर एक वैल्यू की आप, आपको दरकार रहेगी, वो आपको वैल्यू मिलेगी। कॉन्टिन्यूस सरफेस में दिखाना चाह रहा हूं, यहां पर एक पहाड़ है, अब किसी भी पॉइंट को आप लोगे तो यहां का आपको एलिवेशन या हाइट मिल जाएगी। इसी, ये बेसिकली यही बात है फील्ड की कि आपको एक फंक्शन की तरह समझना है कि आप हमें इंफॉर्मेशन दें, हम आपको कोई ना कोई वैल्यू उठा के दे देंगे, मतलब इसकी लोकेशन बताएंगे, हम आपको एलिवेशन बता देंगे। तो फील्ड व्यू हमेशा रिप्रेजेंट करता है नेचुरल फिनोमेना को, और जो Objects हैं वो मैन मेड फिनोमेना को।